आखिरकार Dream 11 222 crore रुपए में IPL का टाइटल स्पॉन्सर बन गया। ये करार 18 अगस्त से 31 दिसंबर तक के लिए है। IPL 19 सितंबर से uae में शुरू हो रहा है। हम आपको इस वीडियो में बताएंगे Dream 11 के बारे में। इस कंपनी में भी चीन की दो कंपनियों का पैसा लगा है। चीन की कंपनी टेंसेंट ने 2018 में Dream 11 में 10 crore डॉलर यानी 720 crore रुपए इन्वेस्ट किए थे, लेकिन इसके लिए BCCI ने ये दलील दी है कि Dream 11 में टेंसेंट की सिर्फ 10% हिस्सेदारी है। वहीं चीन की दूसरी कंपनी स्टेट व्यू कैपिटल है, जिसकी इस कंपनी में कुल हिस्सेदारी 6 crore डॉलर यानी 448 crore रुपया है। BCCI के अनुसार Dream 11 देसी कंपनी है। इसके फाउंडर हर्ष जैन और भावित सेठ समेत 400 से ज्यादा कर्मचारी भारतीय हैं। Dream 11 सिर्फ भारतीय यूजर्स के लिए है। इस कंपनी के 8 crore से ज्यादा यूजर हैं। इस कंपनी के साथ 17 खिलाड़ी जुड़े हुए हैं, जिनमें रोहित शर्मा, जसप्रीत बुमराह, महेंद्र सिंह धोनी और बेन स्टोक्स जैसे दिग्गज शामिल हैं। सूत्रों के मुताबिक टाटा सन्स ने आखिरी दौर के लिए बोली नहीं लगाई, जबकि दो एजुकेशन टेक्नोलॉजी कंपनियां बायजूस ने 210 crore रुपया और अनअकैडमी ने 170 crore रुपए की बोली लगाई। यहां गौर करने वाली बात यह है कि BCCI ने भारतीय कंपनी को लुभाने के लिए sponsorship की रकम को पहले की तुलना में काफी कम कर दिया था। vivo के साथ डील 440 crore रुपए सालाना थी, लेकिन इसे हटाकर 300 crore रुपए से 350 crore रुपए सालाना कर दिया गया। लेकिन इतनी राशि में कोई स्पॉन्सर न मिलने से BCCI ने Dream 11 के साथ ये डील 222 crore रुपए में तय की। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल India News Sports को सब्सक्राइब करना ना भूलें।